नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल मूव ऑन Study में। आज मैं आप लोगों के सामने Vinoba Bhave University B.Ed semester 2 के लिए learning and teaching, learning and teaching का जो क्वेश्चन पूछा गया था 2016-18 के सेशन में, वो मैं पूरे क्वेश्चन लेके आया हूँ विथ Discussion. तो फ्रेंड्स आप लोग बने रहिए हमारे इस चैनल में और मैं आप लोग को पूरे विस्तार से बताऊंगा। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ अभी। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ, आप लोग हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोग को हमेशा जुड़े हुए knowledge को मैं बताता रहूँगा। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन होगा फ्रेंड्स कुल 3 आवर्स का होगा, 80 मार्क्स का होगा। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट now. First question जो फ्रेंड्स ग्रुप ए का है, मैं तो ये कहूँगा ग्रुप ए का क्वेश्चन को सबसे पहले सावधानी पूर्वक आप लोग बनाएंगे, क्योंकि सबसे कम समय में आप लोग को ज़्यादा मार्क्स देगा। यानी आप लोग 5 मिनट इसके पीछे समय देते हैं तो आप लोग को 20 मार्क्स देगा। तो फ्रेंड्स सबसे ईजी और सबसे टफ और सबसे बेस्ट यही है। तो देखिए ऑप्शन स्टार्ट करता हूँ। पहला क्वेश्चन ये फ्रेंड्स है, psychology is the science of activities of the of the individual in relation to environment, who said this. यानी फ्रेंड्स क्वेश्चन ये बोल रहा मनोविज्ञान वातावरण के संपर्क में होने वाला मानव व्यवहारों का विज्ञान है, यह कथन किसका है? फ्रेंड्स आप लोग मैं एक ट्रिक से बताता हूँ, अगर वातावरण से आएगा, याद रखिएगा, अगर वातावरण से क्वेश्चन अगर आता है, मान मनोविज्ञान वातावरण के संपर्क में होने वाला मानव व्यवहारों का विज्ञान है, तो वातावरण से अगर रहेगा तो इसका राइट आंसर हमारे वुडवर्थ। यानी वुडवर्थ नामक वैज्ञानिक ने यह कहा था मनोविज्ञान वातावरण से संपर्क में होने वाला मानव व्यवहारों का विज्ञान है। क्लियर है? अब मैं ये बताना चाहता हूँ ये मानव विज्ञान होता क्या है। यानी फ्रेंड्स मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ मनोविज्ञान क्या होता है। मनोविज्ञान कुछ नहीं है, व्यक्ति के व्यवहारों का अध्ययन को, यानी friends the Study of behaviour of mans या फिर पर्सन is called psychology. यानी कि व्यक्तियों के व्यवहारों का अध्ययन को क्या बोलते हैं, मनोविज्ञान। अगर वातावरण से रिलेटेड है तो किसने कहा था, वुडवर्थ ने कहा था। क्लियर है? अब देखिए इसमें एक ऑप्शन आता है स्किनर। स्किनर का क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और ये हमेशा एग्जाम में पूछता है। तो फ्रेंड्स स्किनर का जो संबंध था मैं लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। स्किनर का जो था ना वह व्यवहार से संबंधित था। अगर क्वेश्चन आता है ना, देखिए सुनिएगा ध्यान से, मनोविज्ञान व्यवहार तथा अनुभव, व्यवहार तथा अनुभव का विज्ञान है, तो यह कहा था स्किनर ने। क्लियर है? क्योंकि देखिए आप लोग याद कर सकते हैं, देखिए हमारे बॉडी में क्या होता है, स्किन है। क्या फ्रेंड्स, स्किन। तो स्किन में क्या, देखिए स्किन के द्वारा हम लोग किसी चीज़ का, चीज़ को अनुभव करते हैं, अनुभव करते हैं और उसी अनुसार बिहेवियर भी करते हैं, जैसा है उसी के अनुसार। यानी स्किनर में अनुभव करते हैं और व्यवहार करते हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट देखिए मन, मन नाम के भी एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने क्या बोला, तो देखिए मन का जो था, मन का जो स्टेटमेंट था वो भी सिंपल वे में था। तो उनका जो स्टेटमेंट था फ्रेंड्स उसका जो था वह केवल व्यवहार को, व्यवहार से था, यानी मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार से था उनका। किससे था फ्रेंड्स, व्यवहार का था। उनका कहना था मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक सोच से है। तो व्यवहार की वैज्ञानिक सोच से अगर बोले तो मन हो गया, क्योंकि लोग मन से ही कुछ चीज़ को सोचते हैं और उसी प्रकार व्यवहार करते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, वुडवर्थ हो गया, जो ऑप्शन में नहीं था, यानी कि इसका राइट आंसर हो गया नन ऑफ these.
क्लियर है? And very next question is now, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो शिक्षण तथा अधिगम से संबंधित होती है। शिक्षण तथा अधिगम, फ्रेंड्स मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ, देखिए अधिगम, सबसे पहले अधिगम, अधिगम का अर्थ होता है सीखना। सीखना क्या होता है फ्रेंड्स? सीखना। तो इसमें तीन चीज आता है, एक तो होता है शिक्षण होता है, अभ्यास होता है, प्रैक्टिस होता है, तीन चीज इसमें आता है। तो फ्रेंड्स ये जो स्टेटमेंट जो दिया गया स्किनर के द्वारा दिया गया, किसके द्वारा दिया गया फ्रेंड्स? स्किनर के द्वारा। स्किनर का यही स्टेटमेंट था, क्लियर है। तो स्किनर का सबसे पहले स्टेटमेंट था व्यवहार और अनुभव से था, तो यहाँ भी शिक्षण और अधिगम बोल रहा, तो इसी के अंतर्गत ही आता है, क्लियर है। And next question is now, एक इंपॉर्टेंस फ्रेंड्स इसमें और देख लीजिए, ऑप्शन के कौन क्रो एंड का भी बोल रहा, तो क्रो एंड का के भी इंपॉर्टेंस होता है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंस होता है क्रो एंड का के भी स्टेटमेंट, तो उनका भी स्टेटमेंट मैं बता देता हूँ ताकि आप लोग को ध्यान में रहे। उनका कहना था मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है, यानी फ्रेंड्स इसका कहना था मानव, देखिए मानव यानी मनोविज्ञान जो होता है ना वह मानव व्यवहार, मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है, क्लियर है, व्यवहार और संबंधों का अध्ययन है, ठीक है। देखिए क्रो एंड का लग रहा है ना संबंध है किसी दोनों के बीच में ना, तो संबंध और व्यवहार इससे याद रखिएगा, क्लियर है, ठीक से बता दिया हूँ। अगर वुडवर्थ रहता तो वातावरण मार दीजिएगा, क्लियर है। और अगर आप लोग के लिए अनुभव से रहेगा तो स्किनर मार दीजिएगा, क्लियर है। व्यवहार का वैज्ञानिक सोच रहेगा यानी सोचते हैं किसे मन से, तो मन मार दीजिएगा। उसी प्रकार फ्रेंड्स अगर संबंध रहेगा तो संबंध दो के बीच में तो क्रो एंड का हो गया, आप लोग को सिंपल में मैं यहाँ बता चुका हूँ। एंड नेक्स्ट मोटिवेशन, सॉरी अभिप्रेरणा किसी कार्य को प्रारंभ करने, जारी रखने तथा नियंत्रित करने की प्रक्रिया, यह किसका कथन है? फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, यानी कि इसको हम लोग बोल सकते हैं motivation is the process of arousing, sustaining and regulating activity, who said. तो फ्रेंड्स इसके बारे में पूरा विस्तार से बताना चाहता हूँ। देखिए ये जो स्टेटमेंट था, सबसे पहले आप लोग को मैं ये बताना चाहता हूँ मोटिवेशन क्या होता है। फ्रेंड्स मोटिवेशन जो है सब एक लैटिन वर्ड है जिसका, जिसका अर्थ होता है मोशन करना यानी गति करना, क्लियर है। और इसे हम लोग ये भी बोलते हैं मनुष्य जब कोई गति करता है उसे बोलते हैं मोटिवेशन। या फिर लक्ष्य प्राप्ति के लिए, लक्ष्य ध्यान दीजिएगा, लक्ष्य प्राप्ति के लिए जो आंतरिक बल होता है, लक्ष्य प्राप्ति के लिए आंतरिक बल का उत्पन्न होना अभिप्रेरणा कहलाता है। या फिर देखिए अभी हम लोग b.Ed semester 2 का पेपर 5 लिख रहे हैं, तो हमारे एक लक्ष्य है, यानी कि अभी हम लोग को काम भी कोई किसी चीज़ को के लिए आपके पिताजी या माताजी बोलेंगे करने के लिए, लेकिन आप उस काम को इग्नोर कर देंगे, बोलेंगे हम बाद में करें, क्योंकि आपका लक्ष्य भी क्या है, एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना, तो ये भी आपके लिए एक मोटिवेशन है। लेकिन चलिए मैं इसका आंसर बताता हूँ। यानी फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या बोल रहा, अभिप्रेरणा किसी कार्य को प्रारंभ करने, जारी रखने और नियंत्रित करने की प्रक्रिया। जब भी जारी करने के लिए आएगा या प्रारंभ करना या फिर नियंत्रित, यानी तीनों चीज़ आ जाएगा तो उसका आंसर क्या होता है। देखिए कोई इंसान तभी उसको हम अच्छा बोलते हैं जब वो हमेशा कंटिन्यू अच्छा इंसान परफॉर्मेंस करता है, यानी इसका राइट आंसर होगा गुड, ठीक है। एक अच्छा इंसान वही होता है ना जो हमेशा अपना कार्य को कंटिन्यू करे, कंट्रोल रहे और स्मूथली चले, तो उसको बोले। तो इसका राइट आंसर है गुड, गुड नामक वैज्ञानिक ने कहा था। क्लियर है फ्रेंड्स, इसे याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट देखिए, इसमें क्रे एंड क्रेच ने, ने भी एक कुछ बोला था, तो उनके बारे में ऑप्शन नहीं दिया इसलिए नहीं बताऊंगा, ठीक है। उन्होंने क्रेच ऑन क्रेच फील्ड के अनुसार अभिप्रेरणा हमारे क्यों का उत्तर देती है। अगर क्यों का आता, सुनिएगा, अगर आता ना अभिप्रेरणा हमें क्यों का अगर उत्तर देता है तो ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो नहीं चलते, लेकिन इसका होता क्रेच एंड क्रे, क्रेच एंड क्रे, क्योंकि का से क्रे भी होता है, का से क्यों भी होता है, ये ट्रिक में बता दिया हूँ। नेक्स्ट, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया गया था, यानी थ्योरी ऑफ क्लासिकल कंडीशनर। कौन सा देखिए friends, theory of classical conditioner is given by. Friends काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हमको लगता है फिक्स क्वेश्चन ये आएगा, तो इसके लिए आप लोग को मैं बता देता हूँ। सबसे पहले थ्योरी ऑफ क्लासिकल कंडीशनिंग था, ये दिया गया था पाउलो के द्वारा, यानी फ्रेंड्स पाउलो के द्वारा दिया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या, ऑप्शन नंबर ए हो गया, पाउलो के द्वारा दिया गया था। क्लियर है, और सीखने और क्लियर फ्रेंड्स, पाउलो के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट, प्रत्यय और त्रुटि का सिद्धांत दिया गया था, यानी फ्रेंड्स क्या लिख रहा है, प्रत्यय और त्रुटि का सिद्धांत दिया गया था। तो ये फ्रेंड्स मैं बता, जी बिल्कुल फ्रेंड्स मैं इसका आंसर बताता हूँ। देखिए शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, मैं अभी आप लोगों को बताया था किसे था, ये पाउलो के द्वारा। अब इसके बारे में कुछ बता देता हूँ। सबसे पहले याद रखिएगा, सीखने, सीखने का सिद्धांत यानी सीखने का सिद्धांत के आधार पर था यह, जिसे अनुबंधन की मात्रा भी कहते हैं। क्लियर फ्रेंड्स, अब देखिए अनुबंधन एक ऐसी प्रक्रिया था जिसके द्वारा उद्दीपन, यानी इसका जो आंसर होगा समझिएगा, इसमें उद्दीपन और अनुक्रिया के बीच संबंध होता है, ठीक है। और इसमें जो पाउलो जो यूज किया था वह कुत्ते का प्रयोग किया था। किसका फ्रेंड्स प्रयोग किया था? कुत्ते का ही। अगर आता है ना कि पाउलो ने किस चीज़ का यूज किया था, तो कुत्ते का यूज किया था, कुत्ते जानवर का। नेक्स्ट, प्रत्यय और त्रुटि का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? फ्रेंड्स क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। बोला trial and error theory was given by. Friends trial यानी कि प्रत्यय और त्रुटि का जो सिद्धांत दिया गया था वह ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, थॉर्नडाइक के द्वारा दिया था, यानी कि थॉर्नडाइक के द्वारा दिया था। क्लियर फ्रेंड्स, इसे याद कर लीजिएगा आप लोग, प्रत्यय और त्रुटि का सिद्धांत थॉर्नडाइक के द्वारा दिया था। नेक्स्ट क्या बोल रहा क्वेश्चन फ्रेंड्स, देखिए अंतःनिरीक्षण पद्धति के अभाव है, रियलेबिलिटी, वैलिडिटी, ऑब्जेक्टिविटी, वस्तुता यानी उपयुक्त, यानी फ्रेंड्स इसका सभी होगा। अंत देखिए मैं आप लोग को यहाँ पे बताता हूँ ऑल ऑफ दीज होगा। क्या बोल रहा, अंतर्निरीक्षण पद्धति से अभाव है। तो देखिए अंतर्निरीक्षण यानी अपने आप में, अगर अपने आप में किसी चीज़ का कोई निरीक्षण कर रहा तो उसे बोलते हैं अंतर्निरीक्षण। यानी फ्रेंड्स अपने आप को, यानी अपना तुलना अपने आप से करें, मन से हो गया, सोच से हो गया, किसी भी चीज़ से करें तो उसे बोलते हैं अंतर्निरीक्षण। लेकिन अगर रहता अंतर, अगर क्वेश्चन रहता फ्रेंड्स अंतर निरीक्षण, तो अंतर रहता ना तो दो व्यक्तियों से, अगर दो व्यक्तियों से निरीक्षण करते हैं तो उसे बोलते हैं अंतर निरीक्षण। लेकिन अपने आप से अगर कर रहे हैं तो उसे बोलते हैं अंतर निरीक्षण। जैसे अपने आप से भी हम लोग कंफर्टेबल फील करते हैं हम पहले कैसे थे आज कैसे हैं, तो इसे बोलते हैं अंतः निरीक्षण। लेकिन अगर दो व्यक्तियों से हम लोग करें तो अंतः निरीक्षण कहते हैं। क्लियर है, तो इसके लिए विश्वसनीयता, वैधता और वस्तुपरता जरूरी होता है। क्लियर है। नेक्स्ट, निम्न में कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो फ्रेंड्स विकास का सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट, देखिए निरंतरता का सिद्धांत तो होता ही है, ठीक है, कंटिन्यू तो हमेशा विकास डेवलपमेंट करता ही रहता है, यानी ये तो हो गए। व्यक्तित्व भेद का सिद्धांत ये भी होते रहता है, व्यक्तित्व भेद का सिद्धांत भी होते रहता है। सामान्य से क्या बोल रहा है, सामान्य से विशेष से समान प्रतिक्रिया तक बढ़ने का सिद्धांत, विकास डेवलपमेंट तो हमेशा एकदम बढ़ता ही रहता है। विशेष से समान प्रतिक्रिया तक बढ़ने का सिद्धांत, एकीकरण का सिद्धांत, विकास में वैसे आप लोग इसको अकॉर्डिंग मारिएगा, ठीक है, अपने अनुसार, ठीक है, देख लीजिएगा। वैसे प्रतिमान का भी नियम शो करता ही है। नेक्स्ट, बी एफ स्किनर के अनुसार बच्चों में भाषा का विकास निम्नलिखित का परिणाम है, यानी फ्रेंड्स बी एफ स्किनर के अनुसार बच्चों में भाषा का विकास निम्नलिखित का परिणाम है। तो इसमें जो होगा भाषा का जो परिणाम होता है ना वो अनुकरण का होता है। क्या होता है? अनुकरण और पुनर्बलन। यानी देखिए अनुकरण होता क्या है फ्रेंड्स, मैं देखिए बच्चा लोगों को पढ़ाने के लिए क्या बोलते हैं, दा फॉर दादा, पा फॉर पापा, इस टाइप से हम लोग सिखाया जाता है। A for apple, B for ball. तो फ्रेंड्स इसी को हम लोग बोलते हैं, इसी प्रक्रिया को बोलते हैं अनुकरण, ठीक है। आप पुनर्बलन तो आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है ना। तो ये होता है इसका रूल। अब नेक्स्ट, तो इसका राइट आंसर होगा अनुकरण और पुनर्बलन। Next, behaviour pattern that increase in the pregnancy pregnancy when followed by the rewards is no as, यानी फ्रेंड्स पुरस्कृत होने पर जिस व्यवहार प्रतिमान का बारंबारता बढ़ जाती है उसे क्या कहते हैं। फ्रेंड्स अगर कोई बच्चों को अगर हम लोग पुरस्कृत करते हैं तो उसका देखते हैं खुशी आता है, यानी व्यवहार उसका चेंज होता है, तो उस प्रकार को हम लोग क्या बोलते हैं, क्लासिकल अनुकरण, सामान्य, यानी कि आप लोगों को देखिए इसमें हम बोलते हैं क्रिया अनुकरण, क्योंकि वह किसी कार्य को करने के बावजूद भी होते हैं, तो इसका होगा क्रिया प्रसूत अनुकूलन। क्लियर है। नेक्स्ट, व्यक्तित्व का क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। व्यक्तित्व का स्व सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, यानी self theory of personality, self theory of personality was given by. तो फ्रेंड्स काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इसलिए मैं बता देता हूँ। तो व्यक्तित्व का नहीं हो रहा सागर, देखिए यानी व्यक्तित्व का स्व सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर होगा कार्ल रोजर्स के द्वारा। ऑप्शन है कार्ल रोजर्स, यानी ऑप्शन नंबर डी होगा यहाँ पे, इसका राइट आंसर होगा रोजर्स। क्लियर है, इसे याद कर लीजिएगा। अगर क्वेश्चन आता है friends self self theory of personality was given by, तो रोजर्स, ठीक है, रोजर्स के द्वारा। कब दिया गया था, 1905 में दिया था, 1905 में, इसे ध्यान में रखेंगे आप लोग। And very next question is clear हो गया फ्रेंड्स, ये था हमारा आपका पूरा क्वेश्चन। क्लियर है। अब देखते हैं group B. Group B friends काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होता है, जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है। क्लियर है, तो स्टार्ट करता हूँ मैं। इसमें आप लोगों को ध्यान रखना है, इसकी केवल पांच प्रश्नों का उत्तर देना है। तो देखिए अधिगम की योजना क्या है फ्रेंड्स, आप लोग को सबसे पहले अधिगम के बारे में जानकारी होनी चाहिए। अधिगम की योजना क्या, अधिगम क्या होता है, तो अधिगम का जो अर्थ होता है मैं लिख देता हूँ। अधिगम का जो अर्थ होता है फ्रेंड्स सीखना होता है। क्या होता है, सीखना। अधिगम का अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स, सीखना। और देखिए अधिगम एक अस्थायी परिवर्तन है जो तीन चीज़ पे डिपेंड करता है। सबसे पहले व्यवहार पर, व्यवहार पर डिपेंड करता है, उसके साथ साथ प्रैक्टिस पर यानी अभ्यास पर, अभ्यास पर, और एक होता है फ्रेंड्स प्रशिक्षण पर, यानी किसी किसी व्यक्ति में व्यवहार, अभ्यास और प्रशिक्षण में जो अस्थायी परिवर्तन आता है उसी को बोलते हैं अधिगम। क्लियर है, इसे आप लोग ध्यान से Study कर लीजिएगा पूरे इसके बारे में। क्लियर है।
और अधिगम हमेशा जन्म से लेकर मृत्यु तक चलता रहता है। क्लियर है, ये आप लोग इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। तो अधिगम ये था। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की प्रमुख चुनौतियां क्या है फ्रेंड्स, ये सब आप लोग को लिखने का है क्वेश्चन, ठीक है। What are the major challenge of teaching and learning process, तो इसके बारे में आप लोग को लिखना होगा। क्लियर है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के प्रमुख चुनौती के बारे में लिखना है। And very next question is now, अधिगम को प्रभावित करने वाला विभिन्न कारकों की विवेचना करें। फ्रेंड्स मैं ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है ये, तो मैं इसके बारे में कुछ बता देता हूँ ताकि आप लोग के एग्जाम की दृष्टि से कुछ यूज हो जाए। सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग को ये जानना जरूरी है, अधिगम को जो प्रभावित करता है उसमें सबसे जो इंपॉर्टेंस होता है वातावरण इंपॉर्टेंस होता है। वातावरण के साथ साथ वातावरण के साथ साथ इसमें वंशानुक्रम लक्षण भी जरूरी होता है। वंशानुक्रम मैं बताता हूँ, देखिएगा का, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। देखिए विभिन्न कारक है ना ये, तीन चार चीज़ मैं बताता हूँ जो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप इसमें ये भी जो देखिए, इसमें आप लोग को तीन चार मैं बताता हूँ जो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, जो कारक होता है। सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग लिख सकते हैं वंशानुक्रम, वंशानुक्रम, क्लियर है। उसके साथ साथ उसके बाद आप लोग लीजिए वातावरण, अगर ये दोनों में आता है तो सबसे ज़्यादा जो डिपेंडेबल होता है वह वातावरण होता है, क्लियर है। इसके साथ साथ बुद्धि का होता है, बुद्धि का भी होता है। इसके साथ साथ आप लोग रोग को भी लिख सकते हैं, कोई इंसान अगर बीमारी से होते हैं ना तो उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होते हैं। उसके साथ साथ दुर्घटना, चोटग्रस्त, परिवार, समाज, देश, संस्कृति, सभ्यता, ये सभी आप लोग कारक लिख सकते हैं। क्लियर है, मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, सुनिएगा ध्यान से। वंशानुक्रम, वातावरण, रोग, दुर्घटना, संस्कृति, सभ्यता, परिवार, समाज, देश, ये सभी हम लोग का जो अधिगम को प्रभावित करता है, इसे आप लोग ध्यान में रखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ था ये। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट, अभिप्रेरणा का क्या अर्थ है फ्रेंड्स। अभिप्रेरणा के बारे में पूछ रहा तो अभिप्रेरणा होता क्या है, अभिप्रेरणा के बारे में अभी आप लोग को बताया था। अभिप्रेरणा सबसे पहले ये चीज़ रखिए, अभिप्रेरणा दो शब्दों से मिलकर बना, यानी मोटो। मोटो का अर्थ होता है मोशन। मोशन का एक छोटा वर्ड होता है क्या, मोशन का है, हम लोग फिजिक्स में पढ़े हैं, मोशन का अर्थ क्या होता है, गति करना, यानी गति करना को हम लोग क्या बोलते हैं, अभिप्रेरणा। ये भी लिख लिख नहीं सकते, इसका छोटा रूप होता है, क्लियर है, लैटिन रूप होता है ये। लेकिन याद रखिए लक्ष्य प्राप्ति के लिए, लक्ष्य प्राप्ति के लिए, लक्ष्य प्राप्ति के लिए आंतरिक बल का उत्पन्न होना अभिप्रेरणा होता है। लक्ष्य प्राप्ति के लिए आंतरिक बल का उत्पन्न होना क्या होता है फ्रेंड्स, अभिप्रेरणा होता है, ठीक है। यह लक्ष्य की ओर ले आता है। जैसे देखिए अगर कोई व्यक्ति कोई सीख रहा है, अगर आप लोग अभी हमसे कुछ ना कुछ सीख रहे होंगे तो ये भी क्या एक अधिगम हो गया या फिर अभिप्रेरणा है। तो याद रखिए इंपॉर्टेंस अधिगम, अधिगम सब देखिए सीखना एक अधिगम है, जोश या जुनून को अभिप्रेरणा कहते हैं। देखिए हम लोग, आप लोग मान लीजिए कि कुछ सीख रहे हैं तो सीखना एक अधिगम हो गया, इसे ध्यान में रखिएगा। सीखना आपका एक अधिगम है, लेकिन सीखने के लिए जो, जो आपके अंदर जोश और जुनून है, यानी कि देखिए बहुत कोई अभी खेल मस्ती कर रहा होगा, लेकिन आपके अंदर सीखने का जोश और जुनून सवार है, तो ये आपका जो जोश और जुनून है इसी को बोलेंगे अभिप्रेरणा। यानी फ्रेंड्स यहाँ पे दो चीज़ आ गया, जोश और जुनून, ये जोश जुनून आपके लिए आ गई अभिप्रेरणा, लेकिन सीखना के एक अधिगम है। और अधिगम याद रखिएगा, अधिगम के सर्वाधिक आवश्यक अभिप्रेरणा को होती है, यानी अधिगम के कारण ही अधिगम के सर्वाधिक आवश्यक अभिप्रेरणा होती है। ये भी लिख सकते हैं आप लोग, मैं लिख देता हूँ, अधिगम के सर्वाधिक, अधिगम के सर्वाधिक अधिगम के सर्वाधिक आवश्यक अभिप्रेरणा होती है, इसे ध्यान में रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण है ये, क्लियर है। और उसके बारे में जो वैज्ञानिक बोला था उसे भी लिख सकते हैं, यानी कि देखिए सबसे पहले गुड नामक, गुड नामक वैज्ञानिक ने क्या कहा था, अभी मैं पढ़ाया था। गुड नामक वैज्ञानिक ने ये ने कहा था कि अभिप्रेरणा किसी कार्य को आरंभ करने, यानी फ्रेंड्स देखिए अभिप्रेरणा किसी कार्य को आरंभ करने यानी प्रारंभ करने, उसके साथ साथ जारी करने, जारी करने और उसके साथ साथ नियंत्रित करने की प्रकृति है, यानी कि स्टार्ट कीजिए फिर कंटिन्यू कीजिए और उसे हमेशा जारी रखिए। इसी, इसी ये किस, किसने कहा था फ्रेंड्स, गुड नामक व्यक्ति ने कहा था, क्लियर है। और इसके साथ साथ एक और, एक और बारे में मैं बताने का प्रयास किया था, तो वो कौन थे फ्रेंड्स उसके बारे में मैं बताता हूँ, काफ़ी महत्वपूर्ण है, अगर आप लोग एग्जाम में लिखते हैं तो काफ़ी महत्वपूर्ण होगा ये। बी एफ स्किनर ने ये बोला था अधिगम सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग है। और क्रेच एंड क्रो ये इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, क्रेच एंड को ये बोला ना अभिप्रेरणा हमारे क्यों का उत्तर देता है, अभिप्रेरणा हमारे क्यों का उत्तर देता है। यानी फ्रेंड्स देखिए अभी आप लोग क्यों पढ़ रहे हैं, अभी आप लोग क्यों पढ़ रहे हैं, अभी आप लोग क्यों पढ़ रहे हैं, तो ये जो क्यों जो वर्ड आ रहा है ना ये अभिप्रेरणा से संबंधित आता है, क्लियर है। ये बोला गया था क्रूज के द्वारा, ठीक है। And very next question is अधिगम समर्थित एक विशिष्ट शिक्षण उपागम का वर्णन करें, यानी friend discuss a specific teaching approach that support learning, इसके बारे में आप लोग को लिखना है, यानी अधिगम के लिए क्या आवश्यक होना चाहिए इसके बारे में लिखना है, क्लियर है। नेक्स्ट, अधिगम में सामाजिक सांस्कृतिक पहलू का वर्णन करें, यानी अधिगम जो है ना आपके सामाजिक और सांस्कृतिक पहलू पर क्या इफेक्ट्स करता है इसके बारे में आप लोग को लिखना है, आप खुद लिख सकते हैं, Study कर लीजिए हो जाएगा। मूल्यों का अधिगम क्या है, यानी किसी भी वस्तु का अधिगम क्या है वो चीज़ के बारे में लिखना है, what are the value of learning. शिक्षण के तरीकों की विवेचना करते हुए उसकी नीतियों की बताएँ। फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ बोला क्या, शिक्षण के तरीकों की विवेचना करते हुए उसकी नीतियों को बताना। तो देखिए शिक्षण प्रोसेस में आप लोगों को बताया हो गया, यानी शिक्षण प्रोसेस में कौन कौन सा होता है, यानी कौशल के बारे में भी लिख सकते हैं, जैसे प्रस्तावना कौशल होता है, श्यामपट्ट कौशल हो गया, कक्षा कक्ष प्रबंधन हो गया, पुनर्बलन कौशल हो गया, उद्दीपन कौशल हो गया, ये सभी आप लोग लिख सकते हैं। और उसको किस तरीके से आप लोग क्लास देते हैं वो चीज़ के बारे में आप लोग को लिखना है, क्लियर है। यानी कि अनुदेशनात्मक क्रियाएं के बारे में आप लोग को लिखना है। अब फ्रेंड्स आ चुके हैं हम लोग काफ़ी महत्वपूर्ण और यानी कि ग्रुप सी की ओर आ गए हैं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। देख लीजिए ये जो क्वेश्चन होगा लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, ये चार क्वेश्चन लिखने का होता है। तो देखिए सबसे पहले क्या बोल, अधिगम को परिभाषित करें। फ्रेंड्स अधिगम के बारे में परिभाषित पूरा आप लोग को लिखना है, क्लियर है। तो अधिगम को परिभाषित करना है और आप लोग को लिखना अधिगम से आप क्या समझते हैं, अधिगम आप लोग किस किस फैक्टर में उपयोग होते हैं। तो अधिगम के बारे में आप जितना पढ़े हैं यानी जितना बुक से Study किए उस चीज़ के बारे में लिख देना है। सबसे पहले आप लोग लिख दीजिए अधिगम का अर्थ क्या होता है, इसका स्थायी क्या। तो फ्रेंड्स आप इसके बारे में बहुत सारे पॉइंट्स लिखते हैं, मैं कुछ बताता हूँ। सबसे पहले इसका अर्थ लिखिएगा, तो अधिगम का अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स, सीखना। क्या होता है फ्रेंड्स, सीखना। और देखिए इसका व्यवहार अर्थ होता है व्यवहार में परिवर्तन करना, व्यवहार में परिवर्तन करना। अब मैं ये बताता हूँ, देखिए सबसे पहले जो व्यवहार में परिवर्तन करने के बारे जो गया था वह वाटसन नामक वैज्ञानिक ने बोला था। वाटसन नामक वैज्ञानिक ने बोला था, कब बोला था, उन्नीस सौ पाँच में बोला था। क्लियर है? और देखिए व्यवहार शब्द का सबसे पहली बार जो यूज किया गया था विलियम मैकडोयूगल के द्वारा किया था, मैकडो मैकडूयोगल के द्वारा किया गया था। क्लियर है? सबसे पहले प्रयोग किया था। उसके साथ साथ आप ये भी लिख सकते हैं व्यवहार, देखिए सॉरी, अधिगम एक अस्थायी परिवर्तन है, अस्थायी परिवर्तन जिसमें तीन चीज जरूरी होती है। पहला अभ्यास, अभ्यास आप लोग बिना अभ्यास का कुछ नहीं कर सकते हैं, प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट, आप लोग सुने होंगे। उसके साथ साथ प्रशिक्षण, यानी आप लोग बीएड किए हैं तो आप लोग ट्रेनिंग जरूर किए अपने कॉलेज में, ये हो गया प्रशिक्षण। उसके बाद अनुभव, बिना अनुभव का कुछ होगा नहीं, यानी एक्सपीरियंस, यानी एक्सपीरियंस हर चीज़ में मांगता है। तो यानी फ्रेंड्स आप लोग को तीन चीज़ जरूरी होता है अधिगम के लिए, अभ्यास, प्रशिक्षण और अनुभव। क्लियर है? इसके साथ साथ देखिए ये आपका अस्थायी परिवर्तन हो गया। क्या हो गया? अस्थायी परिवर्तन। और अगर अस्थायी परिवर्तन की बात किया जाए इसमें, अगर अस्थायी परिवर्तन की बात किया जाए, देखिए इसके बारे में मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अगर अस्थायी परिवर्तन की बात किया जाए तो उसमें ले सकते हैं आप लोग परिपक्वता यानी मैच्योरिटी बोलते हैं जिसको, फिर बीमारी ले सकते हैं, थकान ले सकते हैं, ये सब आप लोग अपने मन से लिख सकते हैं। क्लियर है? And very next question is, अधिगम के कौन कौन से सिद्धांत है, किन्हीं दो सिद्धांतों को जिन्हें आप अधिक पसंद करते हैं का वर्णन करें। यानी फ्रेंड्स अधिगम के सिद्धांत के बारे में लिखना है, चाहे आप संज्ञानात्मक पक्ष को लिखिए, चाहे क्रियात्मक पक्ष को लिखिए या भावनात्मक पक्ष को लिखिए, यानी इसके जो जो सिद्धांत है उस चीज़ के बारे में आप लोग को लिख सकते हैं। क्लियर है? या फिर इसमें गामक अधिगम के बारे में लिख सकते हैं। गामक अधिगम के बारे में आप लोग पढ़े होंगे, तो गामक अधिगम यानी जो शारीरिक क्रिया के आधार पर होता है। देखिए आप लोग को मैं कुछ एक्स्ट्रा बता देता हूँ। एक होता है फ्रेंड्स गामक अधिगम, या फिर गामक मैं बता देता हूँ, एक होता है फ्रेंड्स गामक अधिगम। तो गामक अधिगम जो होता है वह शारीरिक क्रिया के आधार होता है। क्लियर है? शारीरिक क्रिया के आधार पर होता है। जैसे व्यक्ति अपने शरीर द्वारा, व्यक्ति अपने शरीर द्वारा विभिन्न प्रकार की जो क्रिया करता है उसे बोलते हैं हम लोग गामक क्रिया। जैसे मैं अभी लिख रहा हूँ, लिख रहा हूँ तो ये भी क्या हो गया, गामक क्रिया हो गया। क्लियर है? तो गामक अधिगम में अनुकरण विधि से होते हैं, यानी कि फ्रेंड्स ये याद रखिएगा, जो गामक जो अ-, गामक जो अधि-, अधिगम जो होता है वह अनुकरण विधि से होता है। अनुकरण यानी फिर चा फॉर चाचा, पा फॉर पापा। क्लियर है? इस प्रकार। इसके साथ साथ एक इसमें एक और विधि आते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं प्रतिबोधात्मक विधि। प्रतिबोधात्मक विधि, तो प्रतिबोधात्मक विधि क्या होता है? देखिए सबसे पहले प्रति, प्रति यानी फ्रेंड्स क्या होता है आप लोग समझ, प्रतिबिंब। अब देखिए ये बाल्यावस्था में होता है। देखिए गामक अधिगम शैशवावस्था में होता है, लेकिन प्रतिबोधनात्मक विधि जो होता है आप लोग का बाल्यावस्था में होता है। यानी कि देखिए मस्तिष्क में बनने वाला बिंब को ही बोलते हैं प्रतिबोधात्मक विधि। यानी कि आप लोगों को समझ में होंगे, जैसे किसी बच्चों को अगर हम लोग बोलते हैं, किसी बच्चों को हम लोग बोलते हैं चलो बच्चा ताजमहल घूमने जाते हैं, तो उसके बच्चों के चित्र में यह आगे होगा कि ताजमहल यहाँ ऐसे है, यानी जो बुक में देखा उसके मस्तिष्क में चित्र बन गया, इसे बोलते हैं प्रतिबोधात्मक विधि। ये जो है ना बाल्यावस्था में आते हैं, जो कि अधिगम के एक पार्ट्स है। उसके साथ साथ इसका जो एक लास्ट और होता है वह होता है संकल्पनात्मक विधि। संकल्पनात्मक विधि फ्रेंड्स, ये जो संकल्पनात्मक जो विधि होता है ना वह आपका मस्तिष्क में होता है, जो कि किशोरावस्था के दौरान आता है। किशोरावस्था के दौरान यानी कि तेरह से अठारह वर्ष के जो उम्र के में जो आता है उसे बोलते हैं संकल्पनात्मक विधि। ये मस्तिष्क के द्वारा होता है। क्लियर है? तो चलिए फ्रेंड्स इतना मैंने बताने का प्रयास किया हूँ। नेक्स्ट, आप कहाँ तक हैं?
आप कहाँ तक हैं, आप कहाँ तक समझते हैं शिक्षण और परामर्शता और सुगमता, यानी इसके बारे में आप लोगों को लिखना होगा। क्लियर है। नेक्स्ट डिस्कस द, देखिए एल ए वायोत्स्की द्वारा प्रतिपादित अधिगम संरचना, ये फ्रेंड्स क्वेश्चन फिक्स क्वेश्चन आ सकता है आप लोग के एग्जाम में, ये क्वेश्चन हंड्रेड टेन परसेंट लग रहा है। इसके बारे में फिर जॉन पियाजे के बारे में आ सकता है, लेकिन ज़्यादा चांसेस है वायोगोत्स्की के बारे में। क्लियर, इसे आप लोग देख लीजिएगा। कोहलबर्ग भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंस लग रहा है। उसके साथ साथ शिक्षण के अवबोध को परिभाषित करें और इसकी विभिन्न अवस्थाओं को विस्तार पूर्वक वर्णन करें, यानी फ्रेंड्स शिक्षण के बारे में आप लोग को लिखना है, शिक्षण के बारे में पूरा लिखना है इसके बारे में। क्लियर है। नेक्स्ट बता दें क्या, छोड़ रहने आप लोग कर लीजिए क्योंकि ज़्यादा वीडियो ज़्यादा टाइम ले रहा। Next what are the various क्या लिखा है, difficulties faced by the teacher in in diverse classroom, विविधतापूर्ण वर्ग कक्षा को एक शिक्षक को किन किन बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। क्या शिक्षण एक व्यवसाय, इसके बारे में लिखना है। देखिए शिक्षण कौशल क्या है फ्रेंड्स, ये आप लोग ये भी क्वेश्चन कर लिए, ये भी फिक्स क्वेश्चन है, एग्जाम में मे भी चांसेस आना चाहिए। शिक्षण कौशल क्या है, अभी तो मैं बताया था शिक्षण कौशल क्या है, यह देखरेख शिक्षण कौशल और विशिष्ट कौशल से कैसे भिन्न है। फ्रेंड्स शिक्षण कौशल क्या है, देखिए मैं इसके बारे में दो वर्ड्स बोल देता हूँ क्योंकि लास्ट क्वेश्चन है ये, ध्यान दीजिएगा। और क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स शिक्षण कौशल क्या है, सबसे पहले देखिए कौशल यानी क्या होता है, जैसे कि कौशल यानी होता है स्किल, ज्ञान आपका कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन स्किल के लिए आप लोग को प्रैक्टिस ज़रूरी होता है। तो देखिए शिक्षण कौशल है शिक्षक के द्वारा, देखिए शिक्षक के द्वारा क्लास में प्रश्न पूछना, परीक्षा लेना, व्याख्यान देना, सहायक सामग्री प्रदान करना या उसे पुनर्बलन करना या फिर उसे तारीफ करना, मोटिवेट करना, ये सभी प्रक्रिया अर्थात जितने क्लास में जो शिक्षक अपने विद्यार्थियों को समझाने के लिए वर्क करते हैं उसे बोलते हैं शिक्षण कौशल। क्लियर है। तो इसके लिए बहुत सारे प्रयोग आते हैं, जैसे प्रस्तावना कौशल, श्यामपट्ट कौशल, कक्षा कक्ष प्रबंधन, पुनर्बलन, उद्दीपन, ये सारी चीज़ को आप लोग लिख सकते हैं। क्लियर, इसे आप लोग पूरे डीपली में लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। ठीक है, आप लोगों का कमेंट बॉक्स का इंतजार रहता है। चलिए thank you so much. Next video में मैं 2018-20 का पूरे क्वेश्चन लेके आऊँगा विथ रफ्तार से। चलिए thank you so much, please subscribe my YouTube channel move on. Thank you so much.